हरो दोस्तों यह मेरा पहला बलाग है यह मेरा तूटा-फूटा आशिया ने आप लोग देख से हैं इन्हीं के चत चाया में मैं रहता हूं और अपनी कूटी-फूटी मोबाईल से मैं बीजी बनाता हूं अब दोस्तों यही मेरा फूटा सा मोबाईल है यह बहुत अच्छा लोकेशन यह बहुत अच्छा साथ नहीं करता है लेकिन भी मैं कोशिच करता हूं कि आप लोगों के लिए अच् अच्छा काई करम प्रस्तुत करूंगी ताकि आप लोगों का भरपूर बनों मेरे आप लोग आरानित हो जाएं और यही जो परदा देख रहे हैं इसी पर मैं गाले सूट करता हूं अब आप लोग उसका अनंद लिजेगा और मेरे चैनल को लाइब और सब्सक्राइब और सब्सक्राइब आपको अपनी घर दिखाएंगे जिसको देखके आप मुझे अपने प्यार दीएगा और मेरा सवहक कीजिएगा हां तो मैंने आप लोगों से वाज़ा किया था ना कि मैं अपना महल दिखाऊंगा तो आप मेरा महल देखेंगे तो आप जान जाएंगे कि व उसके बाद आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें तो आजे सबसे पहले मैं आपको अपनी दो पहिया बहां दिखाता हूं जिससे मैं चलता हूं सामने है आपके यह मेरी तूती भूती राम मरया है जहां मैं रखता हूं और अब आपको मैं ले चलता हूं अपने दर्वाजे के सामने जहां मैं कई सूटिंग किया हूं सूट किया हूं आप लोगों कोई गाने मरो रंजर के लिए गाना उसको दिखाने चल रहा हूं तो आए मेरे साथ आप दोस्तों देखिए मैं सोता हूं उपर पनी लगा हुआ है यह चूटा है इसे में पानी दुखता है जो पानी मैं बतूर के फिर वाहर ले जाके ठीकता हूं और आये गये मेरे दरवाजे के सामने यहां दोस्तों देखिए तीने चपड़ है मेरे परिवाज के लोग होते हैं मेरे बच्चें और आप अध्यान से देखिए यहां यहां मैं मोबाइल चार्ज करता हूं जो मोबाइल आप लोग गाना देखते हैं उन्होंवाइल को चार्जी लगा हुआ है यहें वो'm का ये लोकेशन है जहां आप लोग हमाले आट नहीं सोभिन है रहे को अप को डेखते हैं कि न 지도 वह में आने नोग दूपक्रेम्हेंद नहीं तक जो के सव करते नहीं है कि द दहाद होले यहां मैंने आनीद तवीज के फ़रने किने श्कांत बहुत लिख दोस्तों तो आप लोगों को मेरा राम मरिया कैसा लगा मैंने आप से कहा था ना है महल है तो वास्तों में मेरे लिए महल है अगर आप लोग चाहेंगे तो वास्तों में महल हो जाएगा लेकिन इसके लिए आप लोगों का प्यार आसिरबार मिलेगा तभी हो पाएगा तो दो दोस्तों मैं आता नहीं मुझे पूल विश्वास कि आप लोग मेरे हर वीडियो को देखेंगे लाइक करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे शेयर करेंगे तभी ये राम मरिया महल हो सकता है आप लोगों के प्यार का आभारी रहोंगा और अब जाजा कहने में थोड़ा कस्त हो रहा है ये दोस्तों ये हकीकत है मैं बया कर रहा हूँ धन्यवाद